नमस्कार पिछले वीडियो में हमने सीखा कि सेल्स प्रॉपर्टी इस्तिमाल करके हम कैसे एक सेल को सिलेट कर सकते हैं या चुन सकते हैं अब हम सीखेंगे हम कैसे मल्टिपल सेल्स या कई सारे सेल्स सेल्स प्रॉपर्टी यूज़ करके कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं तो उधारन की तौर पे हम ये A to E सेल्स सिलेक्ट करेंगे ये बहुत महत्वपूरण है यदि आप Excel VBA में Automation सई तरीके से सीखना चाते हैं तो हम चलते हैं Developer टैब पे Applications विंडो में हम चलेंगे Insert पर Module यहां हम लिखेंगे अपना Macroname Sub, Select Multiple Cells अब हम लिखेंगे अपना Code, Range Brackets Open Cells 1,1 ये हो जाएगा A1 से लेकर Cells 1,5 ये हो जाएगा Cell E1 Bracket Close क्योंकि हमने यहां एक Bracket खोला था Dot Select Tab दबा दीजिए और अभी हम इसको यहां से Run करेंगे अब चलेंगे मैं अपने Excel वरक्षीट में तो आप देख रहे हैं ये Range Select हो गया उमीद करता हूँ आपको ये Interesting लगा देखने के लिए धन्यवाद आपको बाहे हैं आपको ये सकता हैं ये सकता हूँ ये सवा ये समय देखने को ये सकता हैं झाल झाल